Fan belt या फिर alternator बेल्ट एक ऐसी चीज़ है आपकी गाड़ी में कि जो चलती जाए तो सालों साल चलती जाए, पर अगर रुलाने का मन इसने बना लिया तो ऐसी जगह में ये रुलाती है कि जहाँ पे अच्छे अच्छे आदमी जो है वो पानी मांगने के लिए मजबूर हो जाते हैं। क्योंकि अगर ये आपकी बेल्ट अगर टूट गई तो ये आपको अहमियत दिखाएगी कि ढाई सौ रुपये की अहमियत क्या होती है। अगर टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ की कोताही आपने की तो ये ले डूबती है। अल्टरनेटर जो आपकी गाड़ी का होता है, इसी से चार्ज होता है, क्योंकि इंजन की पावर के साथ में आपका अल्टरनेटर घूमता है। किसी किसी गाड़ी में पीछे की तरफ में लगा होता है, किसी किसी गाड़ी में आगे की तरफ लगा होता है। जैसे इसमें इंटेक मैनिफोल्ड जो है आगे की तरफ में, एग्जॉस्ट पीछे की तरफ में है। इस तरह से ही उल्टा फुल्टा सिस्टम होता है। बट मेनली क्या है कि आपके अल्टरनेटर के साथ में जो बेल्ट जुड़ी होती है वो ये बेल्ट कहलाती है। अक्सर इसे हम Fan Belt बोल देते हैं। Fan Belt इसलिए क्योंकि पुरानी गाड़ियों में जो पंखा होता था, रेडिएटर फैन, वो इसी बेल्ट के साथ में घूमता था। इस बेल्ट के एक और काम होता है बहुत ज़रूरी। वो ज़रूरी काम ये है कि जो आपकी गाड़ी का वाटर पंप होता है, वाटर पंप भी आपका इसी बेल्ट की मदद से घूमता है। वी बेल्ट भी काफ़ी टाइम पे इसको बोल दिया जाता है, अलग-अलग फंक्शंस। बट मेनली क्या है कि अगर वाटर पंप आपका घूमना बंद कर गया, मतलब ये बेल्ट अगर रास्ते में टूट गई तो बैटरी तो देखो चार्ज तो हो गई नहीं आपकी, बट साथ में आपका कूलेंट भी सर्कुलेट नहीं करेगा गाड़ी में। और ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, क्योंकि अगर आप गाड़ी चलाते रहे तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आपकी गाड़ी ओवरहीट करेगी। तो इस बेल्ट को टाइम टू टाइम जो है वो रिप्लेस कर लेना चाहिए जब भी आपको मौका मिले। और इसकी रिप्लेसमेंट की मैं आपको बता दूं कि काफ़ी कंपनियां अलग-अलग टाइम पीरियड बताती हैं इसको रिप्लेस करने का। कुछ बोलती हैं कि लाइफ लॉन्ग चलेगी, बट लगभग लगभग कुछ मैक्सिमम टू मैक्सिमम जो है एक लाख किलोमीटर इसकी लाइफ होती है। हालांकि चलने पे आ जाए तो ये तीन तीन चार चार लाख किलोमीटर भी चल जाती है अगर किस्मत रहे साथ में। बट मेनली मेरा मानना ये है कि चालीस पचास हज़ार किलोमीटर जब हमारी गाड़ी के हो जाएं तो ये ढाई सौ रुपये की चीज़ इतनी महंगी नहीं है आपकी पाँच छः या दस लाख रुपए की या उससे ज़्यादा महंगी गाड़ी की। इसको चेक करने का तरीका ये होता है कि जो इनर इसके बिड्स होते हैं, जो इनर इसके थ्रेड्स होते हैं, इनको मोड़ के देखा जाता है। अगर यहाँ पे क्रैक आना शुरू हो गए हों, मतलब आपकी बेल्ट जो है कभी भी टूटने वाली है। साइड में अगर कहीं क्रैक्स आना शुरू हो तब भी आपकी बेल्ट टूटने वाली है। तो ये चीज़ें आपको देखनी है। बट एक नॉर्मल जर्नल रूल में आपको बताऊं तो लगभग चालीस से पचास हज़ार किलोमीटर या फिर पाँच से छः साल में अगर आप इसको ढाई सौ तीन सौ रुपये की चीज़ को बदल लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और साथ ही मैं बता दूं कि आपको बहुत ही आसान तरीका इसको मैं रिप्लेस करने का आपको बताने वाला हूं। ये तरीका इतना आसान है कि अगर आप टायर खोलना अपनी गाड़ी का जानते हैं तो बस इतना ही सिंपल आपकी गाड़ी में बेल्ट चेंज करना भी है। कुछ खास चीज़ें आपको नहीं चाहिए। काफ़ी गाड़ियों में ऐसा होता है कि alternator आपको जो है वो हटाना पड़ता है, मतलब उसको आगे पीछे मूव करना पड़ता है, तब जाके ये बेल्ट रिप्लेस हो पाती है। बट अगर आप चाहें तो जुगाड़ विद्या के साथ में, देसी तरीके साथ में, जैसे अभी मैं आपको सिखाऊंगा, उस तरह से भी आप बेल्ट चेंज कर सकते हैं in case of emergency. But अगर alternator को हटा के, मतलब उसकी प्ले ला के अगर उसको चेंज किया जाए तो बहुत ही अच्छा रहता है। सबसे पहले जो आपको गाड़ी का टायर आपको निकालना पड़ेगा सो that कि इसको एक्सेस कर पाएँ, उसके लिए मैंने जैक का यूज़ किया है। कभी भी गाड़ी में जैक का यूज़ करें तो साथ में आप याद रखिए कि जैक स्टैंड का यूज़ जरूर करिए, सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है। जैक के ऊपर में कभी भरोसा मत कीजिए, कभी भी गाड़ी आपके ऊपर गिर सकती है। उसके बाद मैं बताऊं कि इस तरह का मैंने स्क्रू ड्राइवर लिया है और ये मेरी क्रैंकशाफ्ट की पुली है नीचे। ये स्क्रू ड्राइवर को मैंने फंसाया है और बाहर की तरफ मैं पुश कर रहा हूं। और अब मैं क्या करूंगा कि अपनी क्रैंकशाफ्ट की पुली को घुमाऊँगा और घुमाने के बाद में जो बेल्ट होगी बाहर की तरफ में आएगी। जिस तरह से आटा चक्की वगैरह में पटा चढ़ाते हैं हम लोग, उसी तरह से ये बेल्ट जो है मैं इसको बाहर कर लूँगा। और ये बहुत ही आसानी से बिना कोई alternator खोले, बिना किसी पानी चाबी का यूज़ किए, ज़्यादा मशक्क़त किए मेरी बेल्ट जो है वो बाहर आ चुकी है। अब सिंपली मुझे इस बेल्ट को बाहर ले लेना है। बाहर खींचने के बाद में ये पुरानी बेल्ट है, इसको हम रिप्लेस करेंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीका है इसको रिप्लेस करने का। चढ़ाने के टाइम पे भी आप इसी को यूज़ कर सकते हैं। रबड़ की चीज़ है तो आपको टूटने फूटने का इसका डर नहीं है और इन केस ऑफ एमरजेंसी तो बहुत ही अमृत वाला सोल्यूशन है। तो ये मेरी पुरानी बेल्ट है और पुरानी बेल्ट जब भी आप रिप्लेस करें जेन्युइन पार्ट के साथ में ही रिप्लेस करें। ये नई बेल्ट मैं लेके आया हूँ, एकदम जेन्युइन पार्ट है। जब इतना टाइम पीरियड पे हम बिल्कुल एकदम अच्छी बेल्ट है मेरी अभी भी जिसको मैं रिप्लेस कर रहा हूँ, अगर वो रिप्लेस कर ही रहा हूँ तो मेरे को जेन्युइन पार्ट का ही यूज़ करना चाहिए, आफ्टर मार्केट में यूज़ यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं दिखा दूँ कि ये बेल्ट जो है वो स्ट्रेच फिट है। तो स्ट्रेच फिट होने के कारण इस बेल्ट को मैं सेम तर, इसी तरह से जिस तरह से मैंने इसको निकाला है उसी तरह से इसको स्ट्रेच करके मैं चढ़ा सकता हूँ। नहीं तो alternator ढीला करके उसको चढ़ाने का ऑप्शन तो हमारे पास है ही। तो पहले क्या करूंगा कि alternator के ऊपर मैं इस बेल्ट को लगा दूंगा। वाटर पंप के नीचे की तरफ से मेरे को इस बेल्ट को लेके जाना है, अभी जैसे जिस तरह से लेके गया हूँ। और उसके बाद में क्रैंक शाफ्ट की पुली के ऊपर में जो ग्रुप्स बन रखे हैं वहाँ पर मुझे इस बेल्ट को लगाना है। अब मुझे क्या करना है कि इसको प्रेस करते हुए बेल्ट को मैं प्रेस करूंगा और क्रैंकशाफ्ट की पुली को घुमाऊंगा, जिस तरह अभी आप देख पा रहे हैं। थोड़ा डिफरेंट एंगल से भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। अभी बेल्ट को मैंने पकड़ रखा है एक हाथ से और एक हाथ से क्रैंकशाफ्ट की जो पुली है उसको 19 नंबर गोटी से मैं घुमा रहा हूँ। सभी गाड़ियों में प्रोसीजर लगभग सेम ऐसा ही होता है। तो इस तरह से आपका जैसे आटा चक्की में पटा चढ़ता है ना, सेम उसी तरह से आपकी ये वाली बेल्ट भी चढ़ जाती है और आप रेडी टू गो हो जाते हैं। तो ये सिंपल प्रोसीजर है, बहुत ही शॉर्टकट मेथड है। आप alternator ढीला करके अगर लगाएंगे तब भी आप लगा सकते हैं, बट याद रखिएगा कि टाइट कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये हमारी जो बेल्ट है अभी चढ़ चुकी है एकदम नई वाली, इसको एक दो बार घुमा के अपने को ज़रूर देख लेना है, चेक करके इंजन को कि ये सही तरीके से चली है कि नहीं चली है और मतलब उतर तो नहीं रही है कहीं किसी तरह से। बस इतना सिंपल प्रोसीजर जो है आपको गाड़ी में फॉलो करना होता है। ढाई सौ रुपये की, तीन सौ रुपये की ज़्यादा से ज़्यादा ये चीज़ होती है, बट जब भी आप रास्ते में फंसते हैं तब ये बहुत याद आता है। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।